ये तो Emergency का याद दिला दिया।
उद्धव ठाकरे ने मिलके अर्नब को इस तरह से मार पीट के जो अरेस्ट किया है, ये उन्होंने एक मैसेज दिया है नरेंद्र मोदी को कि देख मोदी, हम ये जो तेरा पप्पू है, तेरा जो ये चमचा है, हम इसको मार के तोड़ के हम कुछ भी करेंगे, तू कुछ नहीं कर सकता।
आप लोगों को बाहर निकल के आना चाहिए, क्योंकि आपके भी घर उसी शीशे के बने हैं। कल आपके साथ भी ये हो सकता है और आपको ये एकता दिखाने की जरूरत है।
पाकिस्तान और चाइना की बात करें तो आज उनको बड़ी खुशी होगी, क्योंकि पाकिस्तान ने तो फतवा जारी कर दिया था arnab goswami के नाम से। वो तो बड़े खुश होंगे क्योंकि उनकी एजेंडा को जो हमारे देश के लोग ही चला रहे हैं।
ये तो मतलब डेमोक्रेसी की हत्या है। ये arnab goswami भारत के लिए बोलते हैं, arnab goswami सही बात करते हैं, सच्चाई के लिए बोलते हैं, इसलिए उनको दबा दिया गया। और एक और बहुत बड़ा एक कसूर है arnab goswami का कि वो बीजेपी गवर्नमेंट को सपोर्ट करते हैं, जहां उनको सपोर्ट करना चाहिए। ऐसे नहीं कि वो बीजेपी गवर्नमेंट को कभी क्रिटिसाइज़ नहीं करते, सही मुद्दे पे उनको क्रिटिसाइज़ भी करते हैं, लेकिन वो मोटा मोटी BJP government which is suppose to be fair government for the country, इसलिए उनको ये सज़ा दी गई है। ये बेसिकली सोनिया गांधी, शरद पवार और उद्धव ठाकरे ने मिलके अर्नब को इस तरह से मार पीट के जो अरेस्ट किया है, ये उन्होंने एक मैसेज दिया है नरेंद्र मोदी को कि देख मोदी, हम ये जो तेरा पप्पू है, तेरा जो ये चमचा है, हम इसको मार के तोड़ के हम कुछ भी करेंगे, तू कुछ नहीं कर सकता, तू सिर्फ ऑफिस में है, तू पावर में नहीं है। देखिए, बाकी जो आप मीडिया वालों की बात कर रहे हैं, वो उनके उनके लिए तो arnab goswami गले का कांटा है, क्योंकि arnab goswami ने मीडिया बिजनेस में उन सबको हरा दिया। और arnab goswami भारत की बात करते हैं, वो सब पाकिस्तान और चाइना की बात करते हैं, वो सब लोग लेफ्टिस्ट और इस्लामिस्ट की बात करते हैं, arnab goswami भारत की बात करते हैं। तो arnab goswami उनके लिए गले, गले का कांटा है, वो तो खुश हैं, वो तो आज शैंपेन खोल रहे हैं कि आज arnab goswami वो हो गया। वो तो ये शायद दुआ मांग रहे हैं कि arnab goswami को मार ही डाले वो। और अब अब मैं जो आपसे बात कर रहा हूँ और आप मुझसे बात कर रहे हैं, वो अभी भी arnab goswami को उन्होंने पुलिस स्टेशन में रखा हुआ है और अभी भी उसको टॉर्चर कर रहे हैं। वो किस हद तक उसको टॉर्चर करेंगे कुछ नहीं मालूम, क्योंकि वो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, अर्नब के ज़रिए वो नरेंद्र मोदी सरकार को, मोदी जी और उनके सरकार को ये कर रहे हैं कि हम पावर में हैं, ये होता है पावर, और हम कुछ भी करेंगे, तुम कुछ नहीं कर सकते, तुम लो ठेंगा लो।
ये तो Emergency का याद दिला दिया। जैसा सुबह ही हमने जब ये न्यूज़ देखा तो हमारे को न्यू पुराने Emergency का याद दिला दिया गया और ये सीधी तरीके से अभिव्यक्ति के स्वतंत्रता पे ये चोट है। ये बहुत उनके साथ गलत किया गया है और जिस तरीके से पत्रकारिता में अगर जो चौथे स्तंभ को अगर परेशान किया जाएगा फिर तो कुछ रहेगा नहीं, फिर तो चीज़ें निकल के आएंगी नहीं। तो उद्धव ठाकरे ने देश को बहुत गलत संदेश दिया और इस तरह से दूसरे राज्य भी करना शुरू करेंगे तो फिर केंद्र और राज्य का संबंध कैसे रहेगा, फिर तो वो बिगड़ जाएगा। जिस तरीके से होता था कि एक ही किसी पार्टी के लिए करते थे, वो वो अर्नब ने ये दिखाया कि नहीं, हिंदुत्व के लिए भी, देश के लिए भी एक चैनल होना चाहिए जो सारे समाचार सारे जनता को, देश के जनता को पता लगे। पहले ये नहीं आता था, ये छन वो कहते हैं ना फिल्टर होके न्यूज़ आती थी। आज उन्होंने सारी चीज़ें सबको जन, जनता के सामने पेश किया है, जिसके कारण इन लोगों को परेशानी हो रही है। तो ये भी समझ जाएं कि सच जो है वो परेशान थोड़े दिन के लिए होगा, लेकिन पराजित नहीं होगा।
मैं ये कहूँगा कि लानत है उद्धव ठाकरे जी की सरकार पे। मुझे तो शक होता है कि क्या ये उसी बाला साहब ठाकरे का खून है जिन्होंने हिंदुत्व की इतनी बड़ी लड़ाई लड़ी, और आज जिस तरह से उद्धव ठाकरे उस लड़ाई को कमज़ोर करता जा रहा है, जिस तरह से एक शेर को उसने भेड़ियों के हवाले कर दिया, ये देखते हुए मैं ये कहता हूं कि भाई लानत है उद्धव ठाकरे तुम पे। और इन भेड़ियों का साथ देके उसने अपनी पिताजी की इस हिंदुत्व की लड़ाई को कमज़ोर करा है और ये उसके पार्टी के और उसके अंत का सूचक है।
हाँ जी, हमेशा से सर हमने देखा है कि आर भारत और arnab goswami जी हमेशा से जो भी देश में अगर कुछ भी गलत होता है या देश विरोधी ताकतें जब हावी होना शुरू हो जाती है तो वो उनके खिलाफ लड़ते हैं, चाहे हम पालघर के साधुओं के हक की बात कर लें या फिर चाहे हम सुशांत सिंह राजपूत जी के केस की बात कर लें, लेकिन उनकी हमेशा से आवाज़ दबाई जाती है। तो क्या हम इससे ये मान सकते हैं कि उद्धव ठाकरे और जो mumbai Police है वो अपनी साठ गांठ से ही mumbai Maharashtra को अब हिटलर राज घोषित करने वाले, क्या लगता है आपको?
देखिए, हमारे देश के मीडिया ने हमेशा से ऐसे मुद्दे उठाए जिसने हिंदुत्व की लड़ाई को कमज़ोर करा। अक्सर नसरुद्दीन नसरुद्दीन शाह या आमिर खान इन लोगों के आंसू दिखाए और हिंदुओं के आंसू नहीं दिखाए। हिंदू बहू बेटियों के साथ जब कुछ गलत हुआ तो उसे नहीं दिखाया। तो एक ऐसा मीडिया आया इस देश में जिसने इस लड़ाई को आगे करा और ये बहुत बड़ी लड़ाई थी क्योंकि बहुत कुछ बुरा हिंदुओं के साथ हो रहा था इस देश में जो कि किसी भी मीडिया में दिखाया नहीं जा रहा था। एक मीडिया के इंसान ने आके इस चीज़ का बीड़ा उठाया और उसको पूरी मेहनत के साथ उसने निभाया। और आज ये आदमी उद्धव ठाकरे कुछ भेड़ियों के साथ में सबसे पहले पार्टी बनाई और उसके बाद में उनके एजेंडे को लेके आज ये ऐसे शूरवीरों के साथ में ऐसे ऐसे षड्यंत्र रच रहा है, इसके लिए उसे भुगतना पड़ेगा। और मैं बाकी मीडिया को एक बात ये कहना चाहूंगा कि whatever differences you have, आपके मीडिया में डिफरेंसेस होंगे, आपके विचारधारा में डिफरेंसेस होंगे, आपकी सोच में डिफरेंसेस होंगे, पर जब एक आपके एक सह पार्टी, आपके एक कलीग के साथ में जब ऐसा दुर्व्यवहार होता है, जब इतना बड़ा उसके साथ में षड्यंत्र होता है, तो आप लोगों को बाहर निकल के आना चाहिए, क्योंकि आपके भी घर उसी शीशे के बने हैं। कल आपके साथ भी ये हो सकता है और आपको ये एकता दिखाने की जरूरत है। आप उसकी हिंदुत्व की लड़ाई को मत देखो, आप ये देखो कि वो आपके साथी है, वो भी एक मीडिया कर्मी है, और अगर उसके साथ, उसके परिवार के साथ इस तरह का जघन्य अपराध हुआ है तो वो किसी की भी नागरिक के साथ हो सकता है। आप हिंदुत्व की लड़ाई मत लड़ो, मत लड़ो, आपकी जो इच्छा, आप सेक्युलर लड़ाई लड़ो, आप और किसी धर्म की लड़ाई लड़ो, कोई दिक्कत नहीं है। पर जब एक मीडिया कर्मी के साथ में कुछ हो रहा है तो कम से कम शर्म करो और उसका साथ दो।
जो लोग मौन हैं वो कायर हैं, वो अपॉर्चुनिस्ट हैं। और ये जो ठीक है उद्धव ठाकरे या चीफ मिनिस्टर हैं, जो भी कर रहे हैं वो एक पपेट बन गए हैं। वो जो भी कर रहे हैं सब जानते हैं कि वो क्यों कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं और किसके इशारे पे कर रहे हैं। लेकिन वही है, बहुत सारे लोगों ने बोला है कि वो विनाशकाली विपरीत बुद्धि, तो वो ज़्यादा दिन नहीं चलेगा। मुझे तो मेरा अपना है कि इसमें अदालत है, हमारे देश में कानून का राज है, अदालत को खुद संज्ञान लेना चाहिए, और नहीं तो केंद्र सरकार है, देख रही है केंद्र सरकार, और थोड़ा टाइम लगेगा, इनका विनाश शुरू हो गया है। और ये सिर्फ बदले की भावना से जो कर रहे हैं सारी दुनिया जानती है। और जहाँ तक पाकिस्तान और चाइना की बात करें तो आज उनको बड़ी खुशी होगी, क्योंकि पाकिस्तान ने तो फतवा जारी कर दिया था arnab goswami के नाम से, तो तो बड़े खुश होंगे क्योंकि उनकी एजेंडा को जो हमारे देश के लोग ही चला रहे हैं। तो ये ठीक है, उनकी शुरुआत हो गई है, ज़्यादा दिन नहीं चलेगी, जनता जाग गई है, अब वो उल्टी गिनती उनकी शुरू हो गई। देखिए, ये बहुत ही अन्यायपूर्ण और दुखदाई घटना है। जितने लोगों ने टीवी पर वो घटनाएं देखी हैं, आत्मा विचलित हो रही है और ये इतनी आसानी से उनको छोड़ने वाला नहीं है। ये अमानवीय उनके जो प्रवृत्ति है, और ये पुलिस वालों को एक तरह से उनको ब्रीफिंग दी गई थी कि तुम इस तरह से करो, अगर वो लाइव रिकॉर्डिंग वहाँ पे नहीं होता तो पता नहीं उनके साथ और क्या किया जाता। अब टाइम आ गया है कि आप टीवी के सामने बैठ कर के आंसू मत बहाइए, टीवी के सामने बैठ कर के अन्याय मत करिए, या टीवी पे पैनल पे बैठ करके आप चिल्ला चिल्ला करके बहस करके कोसने का समय चला गया। अब ये सड़क पे आकर के शांतिपूर्ण तरीके से अपने आंदोलन को आगे बढ़ाना है, arnab goswami को सपोर्ट करना है, अंधी जो सरकार है वहाँ पे Maharashtra पे, उसको जगाना है, गवर्नर को जगाना है, अदालत को जगाना है, सेंट्रल गवर्नमेंट को जगाना है, एक्शन लेना है और इस गवर्नमेंट को जल्द से जल्द बर्खास्त करना है, राष्ट्रपति शासन लगानी है, फिर से चुनाव कराना है।
हाँ जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर।
तो देखो, मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जो अर्नब के ऊपर जो अटैक हुआ है ना, ये अटैक सिर्फ अर्नब के साथ पर्सनल नहीं, मैं ये बोलूँगा कि ये एक सिंबॉलिक अटैक है जिसमें बेसिकली वो दिखाना चाहते हैं अपना मसल पावर कि देखिए कैसे हम, आप अगर अपना वॉइस रेज करेंगे तो हम उसको दबा सकते हैं। तो वो पूरे देश को ये मैसेज देना चाहते हैं, if somebody raises his voice तो उन लोग उन लोग उन लोगों को वो ख़त्म करेंगे। ये that is the message जो वो देना चाहते हैं पूरे देश को। बाकी मीडिया चैनल्स को भी इस बारे में बताना चाहिए था, क्योंकि एक तरीके से ये यूनिटी पे बात आता है कि एक एक मीडिया हाउस को कॉन्स्टेंटली मजल करते जा रहे हैं, लेकिन उन लोग बाकी मीडिया हाउसेस कुछ बोल नहीं रहे just because of the reason कि इनका बिजनेस या ऐसे कुछ राइवलरी है इसके वजह से। सो I think ये तो जस्टिफाइड नहीं है, ये एथिकल नहीं है। अगर बिजनेस मतलब बिजनेस का चीज़ अलग है और जो एथिक्स है वो अलग है।